तुम का दाना भी बड़ा दुन से था तुम क्या सबद और क्या बोल बोल नर्वी थी सबद ना बहुत बड़ा का रहा होता है वो नर्वी इस भाल से गा रही थी कि मैं दो वेश्या हूं मैं दो करत दन हूं मैं तो लोगों के सरीरों की इच्छाएं पूरी करती हूं लेकिन है स्वामी आप तो ब्रंचारी हैं आप तो पुर्ण गुरुष हैं आप तो महात्मा हैं आप तो जागे हुए हैं आप तो आत्मा में स्कित हैं आप तो जेदना हैं करवा आप करके एक दरिश्टी इस तुछ अवागी पर डाल करके मुझे भी करप पात्र बना लिए और मुझे भी करतार की जिए जो ही वो सब्स्रामी जी के कानु में बड़े बड़ा अप्सोस हुआ बड़ा विचार हुआ और चो धिमां के अंदर बुद्धी के अंदर इतने विचार चला रहे थे वो पूंटते चले गए और बिना मुलाए इस स्वामी जी खड़े हो गए तो ऐसी स्थिती उत्पन हो गई कि स्वामी जी एक दम से विचार हुआ कि बड़ा अधुमत नहीं इस्त्री उत्रूस के सविचे में भेड़ता रहा हुआ जुमत फुद्ध एक कात्मा हुआ इसे क्या प्रभाव होता है वो धिश्कान ही हो चुके थे पुरी सिस्क्री और तूस के धेज से खड़े हो चुके थे वो वहां पहुच चुके थे जहांके वो लेक रहता है वो छट से बाहर आए अब उन्हें किसी चीज की परवा नहीं थी धुरने कारत था नहें कुछ पूने कारत था खोने का वै उस ही को होता है ुछिसे पाने की लाग्षा होती है जब पाने की लाज़्षा खतम हो जाती है तो पूने का भे भी खतम हो जाता है जब भी शमझ चुके थे कि नहीं कुछ होना है नहीं कुछ पाना है जो भी कुछ है वही है तो वही था और वही होगा और आये दर्वार में अपने कोई आपक्ती नहीं थी तो वो जाए इसलिके स्वाद सोई आप उसके साथ कोई परभाव नहीं था कोई विचार नहीं था क्यों कि जब तक ये हिंद्रियों पर काबू नहीं रहता जब तक मन के उपर काप नहीं रहता, तब ही तक पढ़वाओ है, लेकिन जब हम इने सब से उपरूप जाते हैं, तो पहुंत दूर से ले जाते हैं, अब वो सवामी जी नहीं थे जो भैवी थे, मारी से, वो नहीं थे जो काम से डर रहे थे, अब वो जागे हुए कहां पुर अब और के जबड़ चुका था, अब और भुद्री उचायों को जो चुकी थी, जेतना और उपर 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 चुकी थी, अब वो कहीं भी किसी तरह से बिलाए सकते थी, लेकिन जो कसन राम से भी सरे स्पहुनां को, राम के साथ भी मिकुलना, या को थूरना करना, संद मह आत्माओं की मिकुलना ठीक नहीं है, लेकिन अफ़ारों की तो तुकुलना, लेकिन में क्या गूरूं, ये संसारी करसल को पूर्ण रुप से सुरिकाय करता है, राम को, जो राम को नारेने वाले हैं, राम दैसा मर्यादा खुसोत अमाजकति संसार की नहीं हुआ, नहीं होने की आस, क्योंकि जो के उपर से उतार आता है, वो विशेश काईए के लिए आता है, राम जैसा वचन का पादन करने वाला आजकत नहीं हुआ। पिताब एक सबत के काईन भरमाज को चला गया, राम जैसा नहीं हुआ। लेकिन करिशन का जो चरिकर है, करिशन का जो खेल है, करिशन की जो हसी है, करिशन की जो भाया है, करिशन की जो तागत है, करिशन के जो सबत हैं, क्रिशन का जो राज है, वो अगर होई है, उसका कोई जोड़ दूर नहीं हुआ है, नहीं हो सकता है, क्रिशन वो जेतना है, जो अपने आप में संपूर है, अपने आप में स्रेश है, आज तक उन्तों ने किसी को मना भी नहीं किया, बड़ा दूप, नहीं सारी दूप में, नहीं आत्मी दूप में, विकिन राम की ये काले नहीं कर पड़े, आप ये समझो, राम गोप गिचा है, जो कांट शाट करके इतना सुंदर सजा हुआ है, इतना सुंदर सजा दिया गया है, देखते ही हर कोई मोहित हो गाए, हर कोई विचार करने लगे, इससे सुंदर पूरी पर पूरे बर्मान में कही नहीं, लेकिन करशन वो बन है, जो पूरे बर्मान में पहला हुआ है, राम एक सिमित है, तो अगर आप अनुमान को पोजने लगोगे, वो तो वो गमदा है, इससे मालिक ने इतना सुंदर दिया रिखिया है, तो कि बन नगी, बन तो क्यों करशन है, क्योंकि उनने हर जबे, हर प्रिष्टिती, प्रेव से लेगर के युद्ध तक, सन से लेगर के वादने तक, वो ही में ऐसा इस प्रमान में काये नहीं जो नहीं किया हुआ, उनने तो यक में, सेवा में, कुछ लोग की ये महतों समझते हैं, कि हमें तुम्हों कहेगा, कोई मैं ये कारिये करणा, वो बोलें कि तुछ सी उसकी सुनूंगा, दूसरे की नहीं मनुगा, कुछ लोग अपने जुन्मवाई से भागते हैं, कुछ लोग दिखावा जाला करते हैं, कारिये कम करते हैं, कुछ लोग अच्छे कारिये की कलास करते हैं, कि सेवा का कोई अच्छा कारिये मिल जाए तो मैं भी करनूं, तो भिन-भिन प्रकार के भिन-भिन गर्कियों के लोग हैं, हर समय होते आए हैं, लेकिन जो क्रिशन ने किया है, आप विचार करना यद्द के अंदर, उस समय एखानी तफंक परचलन था, पत्म के उपर बज़त करा जाता था, बड़े-बड़े पत्म के उपर, उन्होंने वो जुटे पत्म तक उठाई हैं,